गन्ने का जूस पीने के लिए आप गर्मी में बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप घर पर बैठे आराम से कम से कम Ingredients के साथ गन्ने का जूस बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी डिलीशियस। तो स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG Foodworld में। गन्ने के रस की रेसिपी की शुरुआत से पहले आइए SG Foodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। गर्मियों में राहत दिलाने वाली इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको लेना है 100 ग्राम गुड़। इसको अच्छे से तोड़ लेना है बट्टे से या फिर बेलन से, या आप इसको छुरी से भी कट कर सकते हैं। इसको अच्छे से बारीक कूट लेना है। जितना ये बारीक होगा उतनी जल्दी ये पानी में घुलेगा। अब पानी रूम टेम्परेचर पे ऐड करना है, जितना ये भीग जाए। ध्यान रखिएगा ना ही ठंडा पानी लेना है ना ही गर्म। पानी बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है इस रेसिपी के लिए। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये घुल जाए और थोड़ी देर के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। गुड़ जो है खेतों से लाया जाता है, इसलिए इसमें कुछ इम्प्योरिटीज़ होती हैं, तो आप इसे छान लेंगे। मिक्सी का जार लिया है मैंने यहाँ पे और एक छलनी रखी है, उसमें ये सारा गुड़ का पानी छान लेंगे। वैसे इसमें कुछ निकला नहीं है, पर फिर भी छानना सही रहता है। मैं अपनी रेसिपीज़ में टेस्ट के साथ साथ हेल्थ का भी बहुत ध्यान रखती हूँ, ये तो आप जानते ही हैं। गुड़ बहुत ही फ़ायदेमंद है, एनीमिया की प्रॉब्लम दूर करता है, ग्रेट सोर्स ऑफ एनर्जी है। अब मिक्सी जार में मैं ऐड करूँगी कुछ pudina leaves जो मैंने ऑलरेडी धोकर रखी हुई थी। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का, आप चाहें तो डाल सकते हैं, अवॉइड भी कर सकते हैं अगर आपको पसंद नहीं है तो। अब इसमें ऐड करेंगे आधा नींबू का रस। आप सोच रहे होंगे कि Sugarcane juice कैसे निकलेगा। मैं आपको बता दूं, Sugarcane के जूस को पकाकर ही गुड़ बनाया जाता है, तो मैंने यहाँ पे प्रोसेस उल्टा कर दिया है। अब गुड़ से मैं बनाऊंगी Sugarcane juice. अब सारे Ingredients को अच्छे से मिक्सी में ब्लेंड कर लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे 4 से 5 ice cubes. Ice cubes डालने के बाद फिर से ब्लेंड करेंगे। देखिए कितना बढ़िया Sugarcane juice जैसा कलर आ गया है। इसमें आधा कप पानी मैं और ऐड करूंगी। तो टोटल मैंने यहाँ पे 1.5 कप पानी लिया है। 1 कप पहले ऐड किया था और अब आधा कप और ऐड किया है, वो भी रूम टेम्परेचर पे। आधा टीस्पून मैं डालूंगी यहाँ पे ब्लैक सॉल्ट यानी कि काला नमक। अब बस एक बार फाइनल ब्लेंड करेंगे और रेडी है हमारा गन्ने का जूस। बिना गन्ने के गन्ने का जूस घर पर बनाएं आसानी से झटपट। I hope ये रेसिपी आपको पसंद आई हो। शेयर कीजिएगा अपने बढ़िया बढ़िया सजेशंस एंड कमेंट्स कि कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। बस ध्यान रखिएगा, गन्ने का जूस चाहे बाहर से पिएं या घर पे बनाएं, ये 15 से 20 मिनट के अंदर कंज्यूम कर लेना चाहिए। मिलूंगी ऐसी ही हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए good bye, take care. Don't forget to like, share and subscribe.